तो बच्चों पढ़ाई में डाउट आते हैं, सोल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उस क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल छठी से बारहवीं आई I T JEE NEET या फिर सीबीएसई, यूपी, बिहार, राजस्थान या अन्य किसी भी स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे केवल डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट ऐप पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं आईआईटी जेईई नीट के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिनका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक फर्स्ट। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
मैथ्स का एक ऐसा क्वेश्चन जो आपके हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के विद्यार्थी हैं और बोर्ड परीक्षा में शामिल हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा दस गणित का एक ऐसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो आपके हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है और इस बार भी आपकी बोर्ड परीक्षा में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो इस क्वेश्चन को मैं आपको इस वीडियो के अंदर अच्छे से मैं आपको समझाने वाला हूं, तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देख लिया तो ये क्वेश्चन आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे, यानी मैं एक अच्छे तरीके से आपको इस वीडियो के अंदर समझाने वाला हूं। तो आप क्वेश्चन देख सकते हैं, ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा में 100% ये क्वेश्चन है, ये आपको देखने को मिलेगा। आप क्वेश्चन देख सकते हैं कि x cube minus three x square plus three x minus five, इसको हमें x minus one minus x square से हमें भाग देना है, ओके, यानी इसको डिवाइड करना है और विभाजन एल्गोरिथम के सत्यता की जांच भी करनी है। और ये क्वेश्चन आपके हर साल बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है और इस बार भी ये क्वेश्चन आपके 100% आने वाला है। तो कक्षा 10 की जो गणित है और उसका जो चैप्टर नंबर टू है आपके बहुपद यानी पॉलिनोमियल्स, तो पॉलिनोमियल्स का ये आपके टॉप क्वेश्चन है, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यही क्वेश्चन आपके हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। सबसे पहले आपको इस प्रकार से एक भाग बनाना है और जो बड़ा नंबर है उसको इस भाग के अंदर लिखना है और उसके बाद में ये जो सेकंड नंबर है जिसको हमें भाग देना है यानी x minus one minus x square, तो इसमें बड़ा नंबर क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो ये पहले आएगा और उसके बाद में सेकंड नंबर पर x का नंबर, उसके बाद में जो अचर पद है वो आएगा, ओके। तो इस प्रकार से इसको डिजाइन करना है और इस प्रकार से हमें भाग है वो करना है। अब देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, इस प्रकार से नंबर को हमें इसमें पुट करना है और इस साइड में आपको बनाना है रफ, यानी रफ कार्य। ओके, रफ कार्य करना बहुत ही जरूरी है और जरूरी इसलिए है क्योंकि जिस प्रकार से मैं आपको समझाने वाला हूं, अगर आपने वो तरीका अच्छे से समझ लिया, यानी वीडियो को आपको पूरा देखना है, कहीं पर भी वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा समझ में आप, आपके ये जो Bhaupad ka bhag है वो आपके अच्छी तरीके से दिमाग में ये आपके बैठ जाएगा। ओके, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर नंबर क्या है, माइनस का एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर नंबर क्या है, एक्स क्यूब। ओके, तो अंदर वाला जो नंबर है यानी एक्स क्यूब है, इसको हमें किससे डिवाइड करना है, किससे भाग देना है, माइनस एक्स स्क्वायर से। ओके, तो देखिए ऊपर है वो एक्स कितनी बार है, ऊपर आपके एक्स है तीन बार, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स, यानी एक्स को मैंने तीन बार लिख दिया, और नीचे एक्स आपके कितनी बार है, दो बार है। ओके, तो देखिए यहाँ दो एक्स से ये दो एक्स कैंसिल। ओके, अब ऊपर क्या बचा है आपके एक्स, और नीचे क्या बचा है, माइनस। अब किसी भी माइनस के नंबर को जब प्लस के नंबर से भाग देते हैं तो साइन है वो हमेशा माइनस का आता है। तो माइनस एक्स को माइनस, यहाँ पर देखिए कोई नंबर नहीं बचा है तो हम एक रख सकते हैं, और माइनस एक को एक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपके, माइनस का एक्स आएगा। क्या आएगा, माइनस का एक्स आएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर क्या नंबर आया है हमारे पास, एक्स क्यूब आया है, तो यहाँ पर भी वही नंबर आपको रखना है। ओके, अब देखिए यहाँ पर है प्लस का एक्स, और प्लस का एक्स है, इसको हमें माइनस एक्स से गुणा करना है। तो देखिए प्लस एक्स है और इसको गुणा करना है हमें माइनस एक्स से, तो एक्स को माइनस एक्स से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके माइनस का एक्स स्क्वायर, और माइनस का एक्स स्क्वायर कहाँ रखना है, एक्स स्क्वायर के जो एक्स स्क्वायर का जो नंबर है उसके नीचे लिखना है। तो एक्स स्क्वायर का नंबर यहाँ है तो इसके नीचे हमें लिखना है माइनस का एक्स स्क्वायर। ओके, उसके बाद में देखिए आगे क्या है, माइनस वन। अब माइनस वन को भी किससे गुणा करेंगे, प्रथम भागफल से गुणा करेंगे, तो माइनस का वन और इसको गुणा करना है हमें माइनस का एक्स से, तो माइनस माइनस क्या हो जाएंगे आपके कैंसिल, और एक को एक्स से गुणा करेंगे तो एक एक्स आएगा, और ये एक एक्स रखना कहाँ है, जो आपके एक्स का नंबर है उसके नीचे लिखना है, तो यहाँ पर हम रखेंगे प्लस का वन एक्स। ओके, अब देखिए इसका हमें करना है साइन चेंज। क्या करना है, साइन चेंज। तो सबसे पहले आपको एक सीधी लाइन है वो ड्रॉ करनी है यहाँ पर, यानी सीधी लाइन यहाँ पर खींचनी है, और अब हमें साइन चेंज करना है, और साइन है वो कैसे चेंज होता है, तो जो नीचे वाले जो नंबर है हमेशा उन्हीं नंबर के साइन हम चेंज करते हैं। तो यहाँ पर एक्स क्यूब किसका है, प्लस का है, तो ये आपके माइनस का हो जाएगा, और यहाँ पर माइनस का एक्स स्क्वायर है तो ये किसका हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और प्लस का वन एक्स है तो ये आपके किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। अब जो बराबर हैं उनको हम कैंसिल करेंगे, यानी यहाँ पर एक्स क्यूब से ये प्लस का है और नीचे वाला माइनस का है तो ये कैंसिल हो जाएगा, बाकी को हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। ओके, तो देखिए माइनस का तीन एक्स स्क्वायर है और ये आपके प्लस का एक्स स्क्वायर है, तो तीन एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर माइनस करेंगे, घटाएंगे, तो यहाँ पर बचेगा दो एक्स स्क्वायर। और निशान जो साइन है वो हमें देखना है, और साइन है वो हमेशा संख्या पे डिपेंड करता है। अगर बड़ी संख्या है तो बड़ी संख्या का जो साइन है वही हमेशा आता है। तो बड़ी संख्या क्या है, यहाँ पर तीन है और तीन से पहले साइन क्या है, माइनस है, तो यहाँ पर भी जो साइन है वो माइनस का आएगा। अब यहाँ पर तीन अक्स में से एक अक्स माइनस करेंगे, दो अक्स बचेगा। बड़ी संख्या क्या है, प्लस की तीन है, तो यहाँ पर प्लस का कितना आ जाएगा आपके दो, दो आ जाएगा, यानी प्लस का दो अक्स, यानी तीन अक्स में से एक अक्स माइनस करेंगे तो दो अक्स आएगा। उसके बाद देखिए ये जो पांच है ये हमें वैसे के वैसा ही यहाँ पर लिखना है। ओके, अब जो सेकंड प्रक्रिया हमें करनी है वो ये करनी है कि यहाँ पर माइनस का जो टू एक्स स्क्वायर है उसको हम कौन से नंबर से डिवाइड करेंगे, माइनस का एक्स स्क्वायर से, यानी फर्स्ट को फर्स्ट से हमें डिवाइड करना है। तो माइनस का टू एक्स स्क्वायर है और बट्टे में क्या लेंगे, यानी इसको भाग देंगे हम माइनस का एक्स स्क्वायर से। ओके, तो देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचा है, प्लस का टू बचा है। अब ये प्लस का टू हमें यहाँ पर लिखना है भागफल में। ओके, अब इस प्लस टू को हम सभी नंबर से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर सेम नंबर आएगा, यहाँ पर क्या आएगा आपके सेम नंबर। ओके, अब देखिए अब हमें गुणा करना है, तो प्लस एक्स को टू से गुणा करेंगे, यानी एक्स को टू से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, टू एक्स आएगा, और एक्स के नीचे हमें ये नंबर लिखना है। उसके बाद माइनस एक को टू से गुणा करेंगे तो ये आपके आएगा माइनस का टू। अब देखिए अब हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है और सभी नंबर के क्या करने हैं, साइन चेंज करने हैं। अब देखिए साइन है वो किस प्रकार से हमें चेंज करने हैं, तो नीचे वाले जितने भी नंबर हैं उन सभी के साइन है वो चेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पर माइनस का है तो इसका साइन चेंज करेंगे प्लस में, और ये प्लस में है तो किस में हो जाएगा, माइनस में, और ये माइनस में है तो किस में हो जाएगा, प्लस में। अब देखिए ये आपके कैंसिल हो जाएगा क्योंकि एक माइनस का एक प्लस का है, और ये भी एक प्लस एक माइनस कैंसिल हो जाएगा, और पाँच में से दो माइनस करेंगे तीन बचेगा, और बड़ी संख्या माइनस की है तो यहाँ पर भी माइनस का साइन आएगा। अब देखिए ये आपके क्या आ चुका है, भागफल, यानी माइनस का एक्स प्लस टू, ये आपके क्या है, भागफल है। तो देखिए यहाँ पर भागफल माइनस का एक्स प्लस टू, ओके, और जो शेषफल है, जो रिमाइंडर है वो आपके कितना आया है, माइनस का तीन। अब हमें करनी है इसकी सत्यता की जांच, यानी विभाजन। आगे हमें यहाँ तक हमने कर लिया है और विभाजन एल्गोरिथम की सत्यता की जांच कीजिए। अब हमें करनी है इसकी सत्यता की जांच, है विभाजन एल्गोरिथम के सत्यता की जांच। और इसके लिए आपको ये जो सूत्र है ये आपको ध्यान रखना है, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। तो ये सभी हमें जो हमने भाग दिया इसमें सारी जो वैल्यू है ये हमें रखनी है। तो भाज्य हमारे पास कितना है, यानी इस भाग के अंदर जो नंबर हमने रखा है, ये वाला जो नंबर है इसको हम क्या कहते हैं, भाज्य कहते हैं। ओके, और जिस संख्या से हमने भाग किया है उसको हम क्या कहते हैं, भाजक। तो ये है आपके भाजक यानी डिविजर, और उसके बाद में है भागफल। तो ये ऊपर वाला नंबर है ये भागफल है, और शेषफल है आपके जो नीचे वाला जो नंबर है माइनस का तीन, ये आपके शेषफल है। अब इन जितनी भी आपके वैल्यू दे रखी है ये हमें इन सूत्र में आपको रखनी है। तो सबसे पहले भाज्य है, तो भाज्य की जगह हम क्या लिखेंगे, एक्स क्यूब और उसके बाद में माइनस का तीन एक्स स्क्वायर और उसके बाद में प्लस का तीन एक्स और माइनस का फाइव, ओके। और इक्वल में है आपके भाजक, भाजक आपके पास कितना है, माइनस का एक्स स्क्वायर और उसके बाद में प्लस का एक्स और माइनस का वन, ओके। और इस नंबर को हमें ब्रैकेट में लिखना है। उसके बाद में है गुणा, भागफल हमारे पास कितना है, तो भागफल है हमारे पास माइनस का एक्स और प्लस का टू, ओके। और उसके बाद में शेषफल कितना है, माइनस का तीन, ये हमें लिखना है। अब हमें सरल करना है, ये वैल्यू तो वैसे की वैसे हमें लिखनी है, एक्स क्यूब माइनस तीन एक्स स्क्वायर, ओके। उसके बाद में प्लस का तीन एक्स और माइनस का फाइव। अब हमें ये वाला जो नंबर है, इन दोनों नंबर को हमें गुणा करना है। अब देखिए गुणा करने का जो मेथड है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि गुणा है वो आपको कैसे करना है, ओके। तो गुणा करने के लिए आपको क्या करना होगा, किस प्रकार से आपको गुणा करना है, तो कौन कौन से नंबर को गुणा करना है, इन दोनों नंबर को गुणा करना है। तो इन दोनों नंबर को आपको लिखना है जिस प्रकार से आप गुणा करते हैं कि माइनस का एक्स स्क्वायर, उसके बाद में प्लस का एक्स और माइनस का वन, ओके। और गुणा किस कौन से नंबर से करना है, माइनस का एक्स प्लस का टू, क्या करना है, गुणा, ओके। तो टू को माइनस वन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा आपके माइनस का टू, और टू को एक्स से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके प्लस का टू एक्स, क्या आएगा प्लस का टू एक्स, और टू को माइनस एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके माइनस का टू एक्स स्क्वायर। अब माइनस एक्स को माइनस वन से गुणा करेंगे तो प्लस का वन एक्स आएगा, तो यहाँ पर रखेंगे हम प्लस का वन एक्स, और माइनस एक्स को एक्स से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके माइनस का एक्स स्क्वायर, और माइनस एक्स को माइनस एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके प्लस का एक्स क्यूब। अब देखिए एक्स क्यूब, इसको हम सरल करते हैं एक्स क्यूब, उसके बाद में माइनस माइनस के जो नंबर हैं वो हमेशा ऐड होते हैं, लेकिन जो साइन है वो किसका आता है, माइनस का। तो दो एक्स स्क्वायर में एक एक्स स्क्वायर ऐड करेंगे तो ये आएगा आपके तीन एक्स स्क्वायर, और उसके बाद में दो एक्स में एक एक्स जोड़ेंगे तीन एक्स, और उसके बाद में माइनस का दो। ये नंबर हमें यहाँ पर लिखना है, ओके। यानी नंबर हमारे पास क्या आया है, एक्स क्यूब और माइनस का तीन एक्स स्क्वायर माइनस का तीन एक्स स्क्वायर, उसके बाद में प्लस का तीन एक्स और उसके बाद में माइनस का दो, ओके। और आगे नंबर क्या है, माइनस का तीन।
अब देखिए इसको सरल करने के बाद इसे हम पूरी तरीके से इसको सरल करते हैं, यही वैल्यू इसकी आनी चाहिए। ओके, यानी इन दोनों का जो मान है वो हमेशा बराबर होना चाहिए। तो माइनस का तीन एक्स स्क्वायर और उसके बाद में प्लस का तीन एक्स और माइनस का पाँच, और इधर है एक्स क्यूब माइनस का तीन एक्स स्क्वायर और प्लस का तीन एक्स। अब देखिए माइनस टू माइनस थ्री कितने होते हैं आपके, माइनस का फाइव, और आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू आपस में क्या है, बराबर। तो इस प्रकार से इनकी वैल्यू है वो हमेशा बराबर होनी चाहिए, यानी भाज्य है वो किसके बराबर होना चाहिए, भाज्य गुणा भागफल प्लस शेषफल के। तो इसी प्रकार से आपको सत्यता की जांच करनी है।